दोस्तों आज से ठीक दो दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि आप अपने Xiaomi, Redmi and Poco smartphone में iOS 17 को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में वीडियो मिलेगी, चेकआउट कर लेना। देखो उस वीडियो में हुआ क्या था, यहाँ पे आप देखो अगर डबल क्लिक करते हो तो आपके सामने वॉलपेपर तो चेंज हो जाता है, बट आपको यहाँ पे जो डेप्थ वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिलता है, इसमें आपको दो फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको first step and second step का ऑप्शन देखने को मिलता है। अब आप में से काफी लोगों का कमेंट आ रहा है कि भाई हमारे स्मार्टफोन में फर्स्ट एंड सेकंड यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, तो इसका आज मैं सॉल्यूशन करने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, एंड तक वॉच करना, कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप इस फीचर को इनेबल कर सकते हो। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, आज मैंने अवतार का फुल सेटअप अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर सकते हो। वहां पे आपको home screen and lock screen complete change मिल जाती है, तो जाके चेकआउट कर सकते हो। अब देखो बढ़ते हैं हमारे मेन फीचर की तरफ, वो इसका यहाँ पे लॉक स्क्रीन में वॉलपेपर को चेंज करना। तो इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपको क्या करना है, थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन किया। ओपन करने के बाद सबसे पहले तो आपको थीम को डाउनलोड करना है। तो आप यहाँ पे माई यू आई सेवनटीन टाइप करना, आपके सामने फर्स्ट नंबर पे थीम देखने को मिलेगी, तो इसको आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद अप्लाई करना है, कुछ भी कस्टमाइज नहीं करना। अप्लाई होने के बाद प्रोफाइल वाले ऑप्शन में जाना, ऑप्शन में जाने के बाद कस्टमाइज थीम के ऊपर क्लिक करना। यहाँ पे आप देख सकते हो लॉक स्टाइल के ऊपर माई यू आई सेवनटीन थीम अभी अप्लाई है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। उसके बाद कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आप देखो आपके सामने जो मैं फीचर बताऊंगा उसको आप थोड़ा ध्यान से समझना। आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो select the image above PNG format and यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है insert image below unlimited formats आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हो कस्टमाइज वॉलपेपर डेप्थ पोजीशन देखने को मिलता है। अब देखो अगर आप वॉलपेपर को पीएनजी फॉर अगर आपके पास पीएनजी फॉर्मेट में वॉलपेपर है तभी आपको यहाँ पे पीएनजी फॉर्मेट में वॉलपेपर ऐड करना है। अगर आपके पास पीएनजी फॉर्मेट में वॉलपेपर नहीं है तो आपको यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे आपको इसको यूज़ करना है। अगर आप यहाँ पे पीएनजी फॉर्मेट में जेपीजी फॉर्मेट का अगर वॉलपेपर यूज़ करते हो या फिर अदर फॉर्मेट का वॉलपेपर भी आप यूज़ करते हो तो आपके सामने यहाँ पे शो नहीं करेगा। साथ ही आपको यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं insert image below unlimited format, तो आप यहाँ पे कोई सा भी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर ऐड कर सकते हो। तो ये बात थोड़ा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब देखो मैं आपको यहाँ पे ऐड करके बताता हूँ वॉलपेपर। अगर मैं पीएनजी फॉर्मेट वाले वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे गैलरी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। अब देखो यहाँ पे ये जो वॉलपेपर है वो पीएनजी फॉर्मेट में है, यहाँ पे मैंने इसको पीएनजी फॉर्मेट में ऐड कर रखा है और ये जेपीजी फॉर्मेट में मैं आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। अब देखो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये वॉलपेपर ऐड हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके सामने पीएनजी टाइप रहेगा। अब देखो मैं लॉक स्क्रीन को ऑन करता हूँ। लॉक स्क्रीन को ऑन करने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ, उसके बाद डेप्थ इफेक्ट वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये जो वॉलपेपर है वो ऐड हो जाता है। अब देखो यहाँ पे जो मैंने वॉलपेपर ऐड किया पीएनजी फॉर्मेट में था।
अब ये सेम वॉलपेपर मैं यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट में ऐड करके दिखाता हूँ। अगर आपके स्मार्ट अब देखना यहाँ पे ये वर्क नहीं करेगा तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, गैलरी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हो सेम वॉलपेपर है एंड ये वाला मैंने ऐड किया था। अब यहाँ पे ये वाला वॉलपेपर ऐड करके बताने वाला हूँ। तो देखो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो सेम आपके सामने यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट यहाँ पे आप देख सकते हो जेपीजी फॉर्मेट टाइप हो चुका है। उसके बाद आप देखो लॉक स्क्रीन को मैं ऑन करता हूँ, ऑन करने के बाद डबल क्लिक करता हूँ, डेप्थ वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लैक स्क्रीन हो चुकी है, वॉलपेपर यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। आप देखो इसकी ट्रिक मैंने आपको बता दिया है, आपको यहाँ पे ओनली पीएनजी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर ही ऐड करना है। जेपीजी फॉर्मेट अगर आप वॉलपेपर ऐड करोगे तो आपके सामने ब्लैक स्क्रीन आ जाएगी। अब देखो इसका सॉल्यूशन क्या है, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आपके पास जेपीजी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर है, पीएनजी वाला वॉलपेपर नहीं है, तो आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप गैलरी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, तो इसको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद देखो अब यहाँ पे आता हूँ लॉक स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको जो वॉलपेपर है वो चेंज देखने को मिलेगा एंड इसमें आप only JPG format and PNG format he wallpaper use कर सकते हो। तो ये ट्रिक है एंड आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास पीएनजी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर है तभी आप यहाँ पे इसको ऐड करना। अगर आप जेपीजी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर ऐड कर देते हो तो आपको थीम को वापस से डाउनलोड करना पड़ेगा, पहले डिलीट करना उसके बाद डाउनलोड करना। फिर आपको यहाँ पे जो पीएनजी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर है यहाँ पे कोई भी वॉलपेपर ऐड नहीं करना है। अगर आपके पास पीएनजी फॉर्मेट में वॉलपेपर है तभी आप ऐड करना एंड अदरवाइज आपको यहाँ जो सेकंड ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे आप जेपीजी फॉर्मेट वाला वॉलपेपर ऐड कर लेना। तो ये फीचर है, इसको आप ट्राई कर सकते हो। आप देखो आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे कि दोनों वॉलपेपर्स को हमें यूज़ करना है, तो देखो यार दोनों वॉलपेपर्स को यूज़ करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि आपको यहाँ पे पीएनजी फॉर्मेट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर वॉलपेपर पीएनजी फॉर्मेट में है तभी आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे एंड जेपीजी फॉर्मेट में होगा तो आप यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके इसको यूज़ कर पाओगे। तो ये थी एक छोटी सी ट्रिक। अगर आपको पसंद आई है वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड फुल वीडियो अगर आपने iOS 17 की नहीं देखी तो एंड स्क्रीन में वीडियो मिल जाएगी, अवतार सेटअप भी मिल जाएगा, तो जाके चेकआउट कर सकते हो।